अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my channel. So guys, आज मैं आपको इस डिज़ाइन को बना के दिखाने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस डिज़ाइन को आप कहीं भी बना सकते हैं। इससे आप ड्रेस पे भी छोटे-छोटे बूटों की तरह पूरे ड्रेस पे बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए हम इस धागों का यूज़ करेंगे। लत्ती और एंकर को मिला के बनाएंगे डिज़ाइन। देखिए, अभी मैंने लत्ती का धागा लिया है, पूरे छः के छः स्ट्रेंथ हैं और इस तरीके से हमें इसमें बैक स्टिचिंग करना है। बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है, ये बिगनर स्टिचिंग है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। इसे आप दुपट्टे पे भी दूर दूर बूटों की तरह बना सकते हैं। दुपट्टा अगर आपका सादा है तो उस पर भी बहुत ही खूबसूरत लगेगा। साथ ही साथ आप इसे टेबल क्लॉथ पे और तकिए पे तो बना ही सकते हैं, कुशन कवर पे बना ही सकते हैं। साथ ही साथ मैंने आपको और भी एक्स्ट्रा चीज़ें भी बता दी कि आप इसे अपने दुपट्टे पे भी कई लोग बनाना चाहते हैं वो भी बना सकते हैं, साथ ही साथ अपने सूट पे भी बना सकते हैं आप बूटों की तरह। सो देखिए, इसी तरीके से डिज़ाइन को बनाना है। नॉर्मल से हमें बैक स्टिचिंग करनी है। सो गाइस, आपने इससे पहले वाली वीडियो मेरी ज़रूर देखी होगी जो कि एक चादर का डिज़ाइन था। सो अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर मेरे चैनल पे आप विज़िट करके देख सकते हैं। मेरे चैनल पे वीडियो मेरी अपलोडेड है। सो गाइस, वो आपको कंप्यूटर चादर का डिज़ाइन है, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। सो आप उसे ज़रूर देखिएगा अगर आपने नहीं देखा है तो। इस वीडियो के बाद आप उस वीडियो को भी ज़रूर देख सकते हैं, आपको ज़रूर से ज़रूर पसंद आएगी। साथ ही साथ उस चादर के साथ आपको कुशन कवर का भी डिज़ाइन मिल जाएगा। तो अगर आप एक ऐसा ब्राइडल चादर बनाना चाहते हैं जिसमें पिलो कवर और कुशन कवर दोनों हो तो आप उसे बना सकते हैं। तो देखिए, इसी तरीके से हम बनाते जाएंगे। सो गाइस, इस तरीके की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में बने बेल के आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। देखिए, इसी तरीके से हम इसे पूरा कंप्लीट कर लेते हैं।
सो देखिए गाइस, ये मेरा कंप्लीट हो गया। इसी तरीके से आपको कंप्लीट कर लेना है। अब मैं इसको बनाऊंगी। इस डाली को बनाने के लिए ग्रीन कलर के मैं एंकर के धागे का यूज़ कर रही हूँ। आप इसकी जगह भी लत्ती का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं एंकर के धागे का यूज़ कर रही हूँ। और जस्ट आपको अंडरलाइन स्टिचिंग करनी है, सिंपल सी। आपको आराम आराम से डिज़ाइन बनाते जाना है। ये डिज़ाइन जो है गाइस, जो भी डिज़ाइन बनाने में बिगिनर है वो बहुत ही आसानी से बना पाएंगे। इस डिज़ाइन को बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। बहुत ही आसान तरीके से मैंने इस पूरे डिज़ाइन को बनाया है ताकि कोई भी इस डिज़ाइन को बना सके। इसको आप गाइस एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि आप इसको बिस्तर पे भी बना सकते हैं। बिस्तर सिलने के बाद जगह जगह पे बूटों की तरह इसे बना सकते हैं। बिस्तर पे भी, बिस्तर पे भी ये डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला है। सो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। सो देखिए ये मेरा एक साइड का कंप्लीट हो गया। अब मैं दूसरे साइड भी इसी तरीके से बनाऊंगी। देखिए ये भी मेरा कंप्लीट हो गया। अब मुझे येलो कलर का धागा लेना है। मैंने आपको पहले ही दिखाया था कि मैं तीन कलर के धागे का यूज़ करूँगी, ग्रीन, पिंक एंड येलो। अब मेरे येलो का काम है तो येलो के लिए मैंने इस तरीके से छः स्ट्रेंथ लिए हैं, पूरे पूरे के पूरे स्ट्रेंथ लिए हैं छः, और इसको इस तरीके से बनाती जाऊँगी। सो गाइस, आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं बहुत अच्छे अच्छे हैंड एम्ब्रॉयडरी, क्रॉचेट का वीडियो, bistar ka design, चादर का डिज़ाइन, साथ ही साथ क्रॉस स्टिचिंग के भी बहुत अच्छे अच्छे पैटर्न देख सकते हैं। सो गाइस, आप मेरे चैनल पे विजिट करके ज़रूर मेरे चैनल को वॉच कीजिएगा। पसंद आता है गाइस तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा गाइस। सो गाइस देखिए जिस तरीके से मैं आपको हैंड एम्ब्रॉयडरी दिखा रही हूँ, जस्ट आपको वैसे ही बनाते जाना है और बहुत ही आसानी से आपका ये पूरा डिज़ाइन तैयार हो जाएगा।
सो देखिए मेरा कंप्लीट हो गया। अभी देखिए गाइस बीच में हम इस तरीके से सिर्फ लाइन बनाकर एक हम राउंड का शेप दे देंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं बिगिनर स्टिचिंग ही बना रही हूँ, तो बिल्कुल आप बहुत ही आसानी से, जिसको बिल्कुल भी स्टिचिंग नहीं आती वो भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं इस तरीके से। देखिए इस तरीके से जस्ट हमें एक दूसरे के ऊपर लेयर की तरह लाइन बनाना है और वो एक पॉइंट का रूप ले लेगा, एक गोलाई का रूप ले लेगा। इसी तरीके से हम बना के कंप्लीट कर लेते हैं। सो देखिए गाइस बनने के बाद कितना ही खूबसूरत लग रहा है। पूरा डिज़ाइन कुछ इस तरीके से आ रहा है। मैंने ये कुशन कवर पे बनाया है, आप भी ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको डिज़ाइन कैसा लगा। फिर मिलेंगे गाइस किसी और अच्छे वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा।